दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ नर्सिंग एग्जाम में पूछे गए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो आज के इस वीडियो में हम जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उसको देखेंगे और मैं हर एक क्वेश्चन को एक्सप्लेन करते चलूँगा और उससे जुड़े हुए जितने भी टॉपिक हैं मैं आपको बताऊंगा, ताकि आपका क्वेश्चन सॉल्व भी हो, प्रैक्टिस भी हो और उसके साथ साथ आपका कंसेप्ट भी क्लियर होता रहे। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा, वीडियो में बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन लिए गए हैं जो कि आपके प्रीवियस ईयर नर्सिंग एग्जाम में आए हुए हैं। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, what is chemical name of aspirin. तो एस्पिरिन का रासायनिक नाम क्या है? तो हम सभी जानते हैं कि एस्पिरिन का रासायनिक नाम है acetyl salicylic acid. But exam में आप जनरली थोड़े से स्पेलिंग मिस्टेक करके गलती कर देते हो। जैसे पहला है एसिटिक सैलिसिलिक एसिड, तो आप जनरली फर्स्ट ऑप्शन कर देते हो, बट ये चीज़ ध्यान रखिएगा, यहाँ पर जो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है, एसिटिल सैलिसिलिक एसिड। तो जैसा कि मैंने बताया कि aspirin also known as acetyl salicylic acid is a medication use to treat pain, fever and inflammation. तो इसका यूज़ किस में करते हैं? आपके ट्रीटमेंट यानी कि पेन में, फीवर में और इन्फ्लेमेशन में। इसके अलावा एक और इसका इम्पॉर्टेंट है और मोस्ट uh, इम्पॉर्टेंट है, aspirin given shortly after a heart attack decrease the rate of death. तो एस्पिरिन का यूज़ फर्स्ट एड के रूप में भी किया जाता है जब हार्ट अटैक आता है। तो ये क्या करता है कि पेशेंट के जो डेथ रिस्क है उसको कम कर देता है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, व्हाट इज़ गाउट। तो गाउट क्या है? पहला ऑप्शन है ए डीजनरेटिव डिसऑर्डर, सेकंड है ए वास्कुलर डिसऑर्डर, तीसरा है रेनल डिसऑर्डर और चौथा है मेटाबॉलिक डिसऑर्डर। तो पहले हम गाउट क्या होता है ये जान लेते हैं। Gout a disease in which defective metabolism of uric acid causes arthritis. तो गाउट एक ऐसी बीमारी है जिसमें कि यूरिक एसिड के मेटाबॉलिज्म में प्रॉब्लम हो जाती है, यानी कि डिफेक्ट आ जाता है, जिससे कि अर्थराइटिस होता है। तो अर्थराइटिस को ही हम गठिया बोलते हैं। तो इसमें होता क्या है कि जो यूरिक एसिड का फॉर्मेशन हुआ है और उसमें डिफेक्ट आया है, जिसके कारण जो यूरिक एसिड होते हैं वो क्रिस्टल के फॉर्म में हो जाते हैं और हमारे जॉइंट यानी कि जो बोन के जॉइंट है उसमें जमा होने लगते हैं। तो जिसके कारण होता क्या है, जो जॉइंट है वहाँ पर इन्फ्लामेशन होने लगता है, वहाँ पर पेन होने लगता है और वहाँ पर स्टिफनेस आ जाती है। तो याद रखिएगा, जिस भी रोग में अंत में आइटिस लगा होता है, होता है वहाँ पर इन्फ्लामेशन। तो गाउट क्या हो गया? यहाँ पर हमारा जो राइट ऑप्शन है, मैंने बताया कि जो गाउट होता है वह एक मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, identify the part of human stomach which connects with oesophagus. तो यहाँ पर बताना है कि ओइसोफेगस का कौन सा पार्ट है जो कि ह्यूमन के स्टमक से जुड़ा होता है। तो आइए इमेज के थ्रू समझते हैं। तो जैसा कि फिगर में आप देख सकते हैं और हम सभी जानते हैं कि स्टमक के तीन पार्ट होते हैं। ऊपर वाला ये पार्ट है वो है कार्डिया, ये वाला जो पार्ट आपको दिख रहा है इसके बाद ये है फंडस, और सबसे नीचे वाला पार्ट है वो है पाइलरस।
और इसके बाद ये वाला पार्ट आप जो देख रहे हैं सबसे बड़ा पार्ट है वो है बॉडी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो हमारा ऊपर की ओर है ओइसोफेगस, ठीक। तो ओइसोफेगस आपके स्टमक के किस पार्ट से जुड़ा हुआ है? तो यहाँ पर देख रहे हैं कि स्टमक का पहला पार्ट कौन सा है, कार्डिया। तो ओइसोफेगस जो है स्टमक के कार्डिया वाले पार्ट से जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है कार्डिया। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Which one of the following vaccination is necessary for pregnant lady. तो आपको बताना है कि इसमें कौन सा ऐसा वैक्सीन है, कौन सा ऐसा टीका है जो कि गर्भवती महिला के लिए आवश्यक है। तो आपके जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है टिटनस, ठीक है ना। तो, तो गर्भवती महिला को वैक्सीन के रूप में टिटनस का इंजेक्शन लगाया जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। The light of which colour is use to treat neonatal jaundice, यानी कि जो न्यू बॉर्न बेबी है, यानी कि जो पैदा हुए बच्चे हैं, उनमें जॉन्डिस का पता लगाने के लिए कौन सी कलर की लाइट का उपयोग किया जाता है। तो इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। तो नियोनेटल का मतलब हुआ जो न्यू बॉर्न बेबी हैं, और जॉन्डिस का मतलब क्या है कि जब बॉडी में बिलरुबिन का जो लेवल होता है वो बढ़ जाता है, और जैसे ही बिलरुबिन का लेवल बढ़ता है वैसे ही येलोइश डिकलरेशन होता है आपके जो न्यू बॉर्न बेबी हैं उनके वाइट पार्ट में, यानी कि आइज़ और स्किन में। तो ये किस वजह से होता है? हाई बिलरुबिन लेवल की वजह से होता है। बिलरुबिन होता क्या है आप ये भी जान लीजिए, ये इंड प्रोडक्ट होता है आपके आरबीसी के ब्रेकडाउन का, और इस प्रोसेस को हम बोलते हैं हीमोलाइसिस। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो जॉन्डिस का रीज़न क्या है? तो हो सकता है कि बॉडी में हीमोलाइसिस की जो प्रोसीजर है वो बढ़ जाती है, या फिर ऐसा भी हो सकता है जो हिपैटिक है, यानी कि जो लीवर है जो हिपैटिक से आपका बिलरुबिन लेता है वो लेवल क्या होगा, वो बढ़ जाता है, या कोई डिसऑर्डर की वजह से जो बाइल जूस है वो क्या करता है, ब्लड में चला जाता है। तो जो न्यू बॉर्न बेबी हैं जिनमें कि जॉन्डिस हुआ होता है, तो उनके ट्रीटमेंट के लिए कलर्ड लाइट यूज़ किया जाता है, जिस यानी कि इस प्रकार के जो ट्रीटमेंट है इसको हम बोलते हैं phototherapy. The phototherapy involve is not ultraviolet light therapy but rather a specific frequency of blue light. तो जो फोटोथेरेपी होता है इसमें हम स्पेसिफिक फ्रिक्वेंसी के ब्लू लाइट का उपयोग करते हैं। During this process the bilirubin in the body change into another form that can be more excreted in the stool and urine. तो इस थेरेपी में होता क्या है? तो इस थेरेपी में होता है क्या है कि जब बच्चे को ब्लू लाइट की थेरेपी दी जाती है तो उसका जो बिलरुबिन बॉडी में होता है वो अनदर फॉर्म मतलब दूसरे रूप में कन्वर्ट हो जाता है, जिसे हम ईजिली उसके बॉडी में स्टूल या फिर यूरिन के फॉर्म में बाहर देख लेते हैं, यानी कि वो बिलिरुबिन चेंज हो जाता है और उसका जो चेंजेस है उसके स्टूल यानी कि उसके जो मल है या फिर उसका जो पेशाब है उसमें वो दिखाई देता है, लेकिन वो अलग कलर में दिखाई देता है। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी ब्लू लाइट। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, which one of the following is infectious hepatitis. तो हेपेटाइटिस में होता क्या है, लीवर का इन्फ्लामेशन होता है। तो यदि हम बात करें इन्फेक्शियस हेपेटाइटिस की, तो hepatitis refers to an inflammation of the liver cell and damage to the liver. तो इन्फेक्शियस हेपेटाइटिस होता है हेपेटाइटिस ए में। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। Internationally the nursing day is observe on. तो अंतर्राष्ट्रीय नर्सिंग डे कब मनाया जाता है? तो जितने भी नर्सिंग स्टूडेंट हैं उनको ज़रूर पता होगा। मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ, twelfth May which is the birth anniversary of Florence Nightingale the founder of modern nursing. तो बारह मई को मनाया जाता है किसके, जो फ्लोरेंस नाइटिंगेल हैं उनके बर्थ एनिवर्सरी के रूप में। क्वेश्चन नंबर एट है, the first stool of neonate is called. तो जो न्यू बॉर्न बेबी हैं, जो जन्मजात बच्चे हैं, उनके मल को क्या बोलते हैं? ऑप्शन है सीबम, लैंगियो, मेकोनियम और वर्निक्स सिकोसा। तो ये सभी क्या टर्म है, आइए अब मैं आपको बता देता हूँ। तो अगर हम बात करें सीबम की, an oily secretion of the sebaceous gland. तो जो सीबेसियस ग्लैंड है यानी कि तैली ग्रंथि से जो ऑयली सिक्रीशन होता है उसको हम बोलते हैं सीबम। लैन्यूगो क्या होता है, जब बेबी पैदा होता है तो उसके ऊपर, उसके बॉडी पर फाइन हेयर कवरिंग होता है, उसे हम बोलते हैं लैन्यूगो। तो वर्निक्स कैसियोसा क्या होता है, तो जो वर्निक्स कैसियोसा है इसे हम वर्निक्स भी कहते हैं। तो जब बेबी पैदा होता है तो उसके चारों तरफ एक वैक्सी यानी कि मोम लाइक कवरिंग होती है, पतली कोटिंग होती है उसके स्किन पर, उसे ही हम बोलते हैं वर्निक्स कैसियोसा। तो इस प्रकार से अगर हम देखें क्वेश्चन में, तो क्वेश्चन में पूछा हुआ है कि जो बेबी का फर्स्ट स्टूल होता है, जो फर्स्ट मल होता है, उसे क्या बोलते हैं, तो मिकोनियम बोलते हैं। ऑप्शन सी सही है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन है, which one of the following is known as poor man's meat. तो गरीब आदमी का मीट किसे कहा जाता है, मिल्क को, फिश को, पल्सेस को या फिर चिकन को। तो जो पल्सेस होती हैं यानी जो दालें होती हैं उसे हम पुअर मैंस मीट कहते हैं, क्योंकि ये न्यूट्रेटिव होता है और लो कॉस्ट का होता है और इसके अलावा इसमें रिच अमाउंट ऑफ प्रोटीन पाया जाता है और इस वजह से ही इसे कहा जाता है पुअर मैंस मीट। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है पल्सेस। तो याद रखिएगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन पूछा जाता है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, अगला क्वेश्चन हमारा आखिरी क्वेश्चन है, which one of the following test is use to detect the Typhoid bacillus. तो टाइफाइड बेसिलस डिटेक्ट करने के लिए कौन सा टेस्ट यूज़ किया जाता है? VDRL, Widal, BCG या फिर यूडीआरएल। तो इसका राइट ऑप्शन है option B Widal. The Widal test develop in 1896 and name after its innovators George Ferdinand Widal. तो वीडल नाम पड़ा था इसके इनोवेटर्स जॉर्ज फर्नांड वीडल के नाम पर पड़ा। Typhoid is a bacterial infection cause by the bacteria Salmonella typhi. तो जो टाइफाइड है ये बैक्टीरिया साल्मोनेला टाइफी के द्वारा होता है और ये कैसे पास होता है, ये कैसे फैलता है, तो ये कंटामिनेटेड यानी कि प्रदूषित जो भोजन है या फिर जल है उसके द्वारा फैलता है। और इसमें होता क्या है कि हाई फीवर होता है, डायरिया होता है, वॉमिटिंग यानी कि उल्टी होती है। और यहाँ पर मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूँ कि टाइफाइड को हम एंट्रिक फीवर भी कहते हैं, तो इस नाम से भी कभी-कभी एग्जाम में पूछा जाता है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी मैं इस तरह के वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता है।